हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी के एग्जाम फॉर्म के बारे में। दोस्तों B A, B S C, B com, B H S C, B B A, B C A जो भी यूजी के अंतर्गत आते हैं, यूजी फ़र्स्ट ईयर के एग्जाम फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। ओनली फ़र्स्ट ईयर के अप्लाई होना स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों। एग्जाम फॉर्म, परीक्षा फॉर्म एग्जाम स्टार्ट होना हो चुके हैं और इसकी जो फीस है वो कितनी रहने वाली है वो भी जो फीस को भी जो बता दिया गया है Official Notification के माध्यम से कि आपकी जो फीस है वो कितनी रहने वाली है। तो सबको इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। तो जो भी चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही वीडियो को लाइक कर देना है अगर जिन्होंने अभी वीडियो को लाइक नहीं किया है। तो चलिए दोस्तों, मैं ले चलता हूँ आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, एक Official Notification मैंने ओपन कर लिया है जो कि छः तारीख को जारी किया गया था, छः मार्च 2020 को जारी किया गया था, लेकिन इसको ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं अपलोड किया गया था। छः तारीख को बनाकर रख दिया गया था। इसमें क्या-क्या दिया गया है वो हम देख लेते हैं कि करके B A, B com, B S C, B H S C, B C A, B B A के सभी नियमित ओनली कौन दोस्तों, रेगुलर, रेगुलर वालों के एग्जाम फॉर्म स्टार्ट हुए हैं। रेगुलर नियमित का मतलब होता है ओनली रेगुलर विद्यार्थियों के प्रथम वर्ष ओनली फ़र्स्ट ईयर के परीक्षा आवेदन पत्र यानी कि एग्जाम फॉर्म एमपी ऑनलाइन के माध्यम से भरे जाएंगे। किसके माध्यम से भरे जाएंगे दोस्तों? एमपी ऑनलाइन के माध्यम से भरे जाएंगे, जिनकी तिथि एवं परीक्षा शुल्क का विवरण निम्नानुसार है। निम्नानुसार दिया गया है, क्या दिया गया है वो हम देख लेते हैं दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें दोस्तों। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सामान्य परीक्षा शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन पत्र जमा करने की तिथि 13 मार्च 2020 से 20 मार्च 2020। 13 मार्च 2020 से जो कि आपके फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं दोस्तों, और इसकी जो लास्ट डेट है वो रहने वाली है 20 मार्च 2020। अगर दोस्तों आप 20 मार्च 2020 तक अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो आपको सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज देकर, जो भी आपकी फ़ीस होती है उसमें सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देकर आप 21 मार्च 2020 से 25 मार्च 2020 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। अगर आप 25 मार्च 2020 तक भी आप जो कि एग्जाम फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो आप तीन सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देकर 27 मार्च 2020 से 31 मार्च 2020 तक एग्जाम फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास में तीन ऑप्शन हैं दोस्तों। अगर दोस्तों अगर आप 31 मार्च 2020 तक भी आप जो एग्जाम फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो आपको एक चौथा ऑप्शन भी मिलता है। उसमें क्या दिया गया है, आपको दो हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। कितना दोस्तों? दो हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। और जब भी आपकी परीक्षा होगी उसके तीन दिन पूर्व, तीन दिन पहले या पाँच, सॉरी पाँच दिन पूर्व तक, पाँच जब भी आपके एग्जाम स्टार्ट होगा, जैसे कि मान के चलिए आपका दस अप्रैल को एग्जाम स्टार्ट होता है तो दस अप्रैल से पाँच दिन पहले दोस्तों पाँच अप्रैल को, पाँच दिन पहले पाँच अप्रैल को आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, बट आपको दो हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। तो आप जल्दी से जल्दी 20 तारीख तक ये अप्लाई कर दें, क्या है जिससे आपको एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप जो कि फॉर्म का अप्लाई करना हो कि एक अलग से सेपरेट वीडियो बनवाना चाहते हैं, आपको नहीं पता है कि एग्जाम फॉर्म को किस तरह से अप्लाई करना है, तो आप मुझे कमेंट करना, मैं अलग से आपके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा दोस्तों। ओके, अब बात कर लेते हैं परीक्षा शुल्क कि आपका जो शुल्क है, आपकी जो फीस रहने वाली है वो कितनी रहने वाली है। फीस के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं अब एक एक करके कि फीस आपकी कितनी रहने वाली है दोस्तों। ओके दोस्तों, दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर देना है दोस्तों, ऐसे लेटेस्ट न्यूज़ पाने के लिए। तो देख पा रहे हैं जैसे कि कला सब्जेक्ट दिया गया है, कला आर्ट का सब्जेक्ट दिया गया है बीए फर्स्ट ईयर। अगर आपने बीए फर्स्ट ईयर में है तो और आपके पास में प्रोजेक्ट वाला सब्जेक्ट नहीं है कोई भी, तो आपके सोलह सौ पचास रुपये लगेंगे। अगर आप बीए फर्स्ट ईयर में और आपके पास में प्रोजेक्ट वाला कोई भी सब्जेक्ट है तो आपको सत्रह सौ पचास रुपये का चार्ज देना होगा। अगर आपने बीकॉम लिया है और आपके पास में कोई भी जो कि प्रोजेक्ट वाला सब्जेक्ट नहीं है तो आपको सोलह सौ पचास, और अगर आपका प्रोजेक्ट बनता है, जैसे प्रोजेक्ट किसका बनता है कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ में, तो सत्रह सौ पचास रुपये का चार्ज देना होगा। B S S, B S C, B H S C first year वालों यानी कि बी एस सी और बी एच एस सी जिन्होंने साइंस लिया है, और जो प्रोजेक्ट आता है बी एस सी और बी एच एस सी में तो बाय डिफ़ॉल्ट जो कि प्रोजेक्ट बनाने पड़ते हैं दोस्तों, तो उसका जो चार्ज रहेगा वो रहेगा सत्रह सौ पचास रुपये का चार्ज लगेगा। ओके दोस्तों, इसके बाद में बी बी ए का चार्ज दिया गया है गैर प्रायोगिक तेईस सौ पचास, और यहाँ पर जो कि हाइड हो चुका है दोस्तों, और प्रायोगिक वाला होगा सौ रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज देकर चौबीस सौ पचास। तो ये है आपको जो कि फीस और आपकी डेट कि आपके एग्जाम कब तक होंगे वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ आपको अच्छा समझ में आ गया है दोस्तों। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, इन्होंने लाइक नहीं किया है। और अगर आप एक अलग से एग्जाम फॉर्म अप्लाई करने का सेपरेट वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे अपना एनरोलमेंट नंबर जो कि सेंड कर दें मेरे, जिससे क्या है मैं आपका एनरोलमेंट नंबर की सहायता से एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा और आपके एनरोलमेंट नंबर में जो भी जानकारी होगी आपकी उसको ब्लर कर दिया जाएगा, जिससे क्या है किसी को भी आपकी जो जानकारी होती है वो किसी को शो ना हो। तो आप प्लीज़ मुझे एनरोलमेंट नंबर सेंड कर सकते हैं। किसके माध्यम से कर सकते हैं? व्हाट्सएप के माध्यम से कर सकते हैं। व्हाट्सएप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या कमेंट बॉक्स में भी आप मुझे कमेंट करके कर सकते हैं दोस्तों। ओके, उम्मीद करता हूँ सब कुछ समझ में आ गया होगा। प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दें, जो भी चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को। वीडियो करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।